सिंग्रॉली जुले के सिंग्रॉली विधान सभा की भाचपा विधायक राम लल्लू बेस ने ग्रामीन शेत्रों में विकासकारियों में तेजी लाते देखे अभी तक ग्रामीन शेत्रों में रोट की समस्या को लेकर लोग परिशान थे। जिससे गंभिरता से लेते हुए विधान सभा शेत्र सिंग्रॉली विधायक राम लल्लू बेस द्वारा कटॉली बेढ़न रोट से पिपरा कुरुंद पहुँच मार्ग तक करीब 7 किलोमीटर क रोट का भूमी पूजन किया गया जिससे डामरी करन कराया जाना है जिसकी लागत करीब 2 करोड 90 लाग बताई जा रही है तो मैं दूसरी तरफ शाषन से हर्रवा पहुच मार्ग रोट जिसकी लंबाई करीब 6 किलोमीटर है जिसका भूमी पूजन विधायक द्वारा किया जिसमें आरसे सी रोट बनाया जिसकी लागत 7 करोड 9 लाग रुपए के करीब बताई जा रही है भूमी पूजन को देखते हुए गरामलों में खुशी का माहूल देखने को मिला पिधायक रामललू बेज द्वारा बताया गया कि अभी कई ऐसे रोट है जोने बनवाने का पूरा प्रयास किया जा रहा है शिग्रही उनका भी पूजन किया जाएगा सिंग्रॉली से राजु दुबे की रिपोर्ट सिंग्रहुली विधान सभाव में दो रोडों का भूम पूजन किया गया जो पहला है और गाई करोंटी से पिपरा कुछ साथ किलो मीटर कुछ मीटर की रोट है जो जिसकी लागत दो करोंट एनक्यानवे लाग कि आसपास इसकी प्रमान की लागत है जिससे इस मार्वक से बजाने से कई गाहों को लोगों को मुख्याले से जुड़ जाने का उसर में एक पई है दोदा है वुठी है इपरा कुछ वरगाई ऐसे गाहों को यहां के किसान लोगो आवा कमन की दिश्टे से चाहों मिद्याले जाएं बच्चे अध्वा बढ़र के ओर आने के लिए वुक्मारक से जुड़ जाएगे साथी शाषण से हर रहवा साड़े पांच किलोमीटर लंबे रूट का कांक्रीट रूट साथ कडोर नौ लाक रुपाई की निर्मान किया जाएगे जिससे कि सराई जहर मकरोहर के साथ साथ रहवा एक बड़ा गाउँ है इन सब को सासन होते हुए इनको बढ़नाने की सुद्धा मिल पाई को यह मार्ग बन जाने से जनता काफी खुश है क्रुश है